नई बहु और गरीब सास। रेखा जी की नई बहु ने आज ही घर में प्रवेश किया था। घर में नई बहु के आने से सब बहुत खुश थे। घर में बधाई देने वालों का और नई बहु की मुंह दिखाई करने वालों का तांता लगा था। इसी बीच रेखा जी किसी काम से अपने कमरे में गई, तभी उनकी नज़र अपने पति राम जी की फोटो की ओर गई, जिनकी अभी दो साल पहले मृत्यु हुई थी। रेखा जी जिस काम से आई थी उसे भूलकर अपने पति की फोटो के सामने खड़ी होकर एक टक उन्हें देख रही थी। उनकी आंखों से आंसू गिरने लगे। तभी उनका बेटा रोहित आ गया। माँ, क्या बात है, आप रो क्यों रही हो, सब ठीक तो है? रेखा जी, नहीं बेटा, कोई बात नहीं, बस तेरे पापा की याद आ गई, वे आज होते तो बात ही कुछ और होती। रोहित, हाँ माँ, ये बात तो है, पर आप दुखी मत हो, यह सब भगवान के हाथ में है। चलो बाहर, सब आपका इंतजार कर रहे हैं। रेखा जी आंसू पोंछकर बाहर आकर मेहमानों की खातिरदारी में लग जाती है। शादी से भरे घर में सभी नई बहु को घेरे बैठते हैं। दो दिन बाद जब सब मेहमान चले गए तो रेखा जी ने बहु बेटे को एक जगह बिठाया और कहा, रेखा जी, बेटे अब यह घर तुम्हें संभालना है, यह लो घर की चाबी। गीता, माँ जी ये चाबी आप मुझे क्यों दे रही हैं, यह आपका घर है, आप संभालिए। रोहित, तुमने माँ जी को बताया नहीं कि शादी के बाद हम अपने नए फ्लैट में रहेंगे। रेखा जी, रोहित, बहु यह क्या कह रही है, मैंने इतने अरमानों से तुम्हारी शादी की थी और तुम दोनों पहले ही मुझे छोड़कर जाने का प्लान बनाकर बैठे हो। यह कहकर रेखा जी रोने लगी। रोहित, माँ ऐसी कोई बात नहीं है, तुम जो जानती हो गीता नए ख्यालों की लड़की है, इसीलिए हम अलग रहना चाहते हैं, यहाँ यह एडजस्ट नहीं हो पाएगी। हम आपसे कभी-कभी मिलने आया करेंगे और आप चाहो तो कुछ दिन के लिए हमारे साथ रहने आ सकती हो। यह सुनकर रेखा जी को बहुत झटका लगा और उनके पति का स्वर्गवास हो चुका था। इकलौता बेटा रोहित भी उन्हें छोड़कर जा रहा था। अब वे अकेले किसके सहारे रहेंगी, यही सोचकर वे रोते हुए अपने कमरे में चली गई। दो दिन बाद रोहित और गीता अपने नए घर में चले गए। जाते समय रोहित ने माँ से कहा, माँ मैं आपसे मिलने आता रहूँगा और पैसे भी भिजवाता रहूँगा, आप चिंता मत करो। रेखा जी, उसकी तुम चिंता मत करो, तेरे पापा इतना कुछ छोड़ कर गए हैं कि मैं जीवन भर सुख से रह सकती हूँ। तू जाकर अपनी गृहस्थी जमा, मेरी चिंता छोड़ दे। रोहित और गीता दोनों चले गए।
उनके जाने के बाद रेखा जी फूट फूट कर रोई, लेकिन अब कौन था जो उनको चुप कराता, इसलिए वे रोते रोते सो गई। जब उठी तो छत पर जाकर बैठ गई। इसी तरह कुछ दिन बीत गए। रोहित ने अपने नए घर जाकर एक बार भी माँ से बात नहीं की। रोहित के इस व्यवहार से रेखा जी टूट सी गई थी। एक दिन रेखा जी की बचपन की सहेली उनसे मिलने आई। रोशनी, अरे रेखा कैसी हो? रोहित की शादी पर तो मैं आ ना सकी, सोचा आज जाकर bahu की मुंह दिखाई कर आती हूँ। bahu कहाँ है? रेखा जी, रोशनी वे दोनों ये घर छोड़कर चले गए हैं, bahu मेरे साथ नहीं रहना चाहती है। यह सुनकर रोशनी को बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, रेखा तू चिंता मत कर, मैं हूं ना तेरे साथ। सुन, इस घर को पेइंग गेस्ट बना देते हैं, पास ही कॉलेज है, उसके बच्चे यहाँ आकर रहेंगे, उससे तुझे इनकम भी हो जाएगी और तेरा मन भी लगा रहेगा। रेखा जी, लेकिन यह सब कैसे होगा, मुझे तो कुछ नहीं आता। रोशनी, मैं काफ़ी दिनों से यही काम कर रही हूँ, तू चिंता मत कर, मैं सब इंतजाम कर दूंगी। कुछ ही दिन में रोशनी ने सारा इंतजाम कर दिया। कॉलेज के बच्चे पेइंग गेस्ट की वहाँ रहने लगे। रेखा जी उनसे बातें करती रहती थी, उनका अपने बच्चों की तरह ख्याल रखती। इन सब में समय कब निकल जाता था पता ही नहीं चलता था। रेखा जी इस सब से इतनी खुश रहने लगी कि उन्हें अब रोहित और गीता की याद भी नहीं आती थी। बच्चे भी उन्हें बहुत मानते थे। इस तरह उनका अकेलापन भी दूर हो गया और उन्हें किसी पर बोझ भी नहीं बनना पड़ा। नमस्कार दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको यह कहानी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करें। Thank you so much my friends.